Eternals की ऑफिशियल ट्रेलर हमारे सामने आ चुकी है और इस टीजर से हमें पता चल चुका है कि मार्वल एक नया गोल्डन पाथ ले चुका है और मार्वल स्टूडियोज के मन में इंडिया और इंडिया के कल्चर के लिए कितना इज्जत है। So hi guys, welcome to a new video of the Eager Watcher. इस वीडियो में हम eternals के टीजर ब्रेकडाउन करेंगे। So let's start the video. पहले मैं सीन वाइज या शॉर्ट वाइज ट्रेलर समझा देता हूँ और अगर आपको इसमें से कोई भी कैरेक्टर अनफेमिलियर लगे या उसके पावर्स अनफेमिलियर लगे तो मेरी फेज 4 की फर्स्ट ट्रेलर ब्रेकडाउन चेकआउट कीजिए। टीजर शुरू होता है गाने से जो ह्यूमंस और अर्थ के रिलेशनशिप को सिग्निफाई कर रहा है और इस शॉट में जो लोग दिख रहे हैं वो एक्चुअली में अर्थ के पहले ह्यूमन सिविलाइजेशन है और ये लोग सर्वाइव करना सीख रहे हैं और तभी eternals के स्पेसशिप की एंट्री होती है। उसके बाद हमें शिप के अंदर के सीन्स दिखाए जाते हैं। यहाँ सरसी इकारिस को धरती और उसकी खूबसूरती के बारे में बोल रही है। इसके बाद के कुछ सीन में सारे कैरेक्टर्स को रिवील किया जाता है। पहले एजाक का शैडो दिखता है, फिर थीना दिखती है और फिर एजाक पूरे अच्छे से हमें दिखाया जाता है। नेक्स्ट है जो कि या तो कुछ कॉस्मिक एनर्जी अपने से एमिट कर रहा है या फिर वो शिप को चला रहा है और उसके पीछे स्प्राइट चिल मार रहा है। यहाँ से जो हमें दिखाया गया वो मुझे सबसे इंटरेस्टिंग लगा, मार्वल का लोगो। इस लोगो में mcu नहीं दिखाया गया बल्कि इसमें फॉन्ट्स गोल्डन से शुरू हुए हैं। इसका मतलब ये हो सकता है कि ये एक नई शुरुआत है mcu के लिए या तो ये ही mcu का शुरुआत है। फिर हम eternals को देख सकते हैं सिविलाइजेशन के प्रोग्रेशन में हेल्प करते हुए। एक एक शॉट में दिखाता है कि थीना अपने हाथों से पानी क्रिएट कर रही है। हम किसी को एक कोई टूल देता हुआ भी देख सकते हैं। थीना यहाँ मोस्ट प्रोबेबली कपड़े काट रही है या तो कोई कॉम्बैट ट्रेनिंग कर रही है। इसके बाद के शॉट्स में हम एक मिस्टीरियस टेम्पल को देख सकते हैं जिसे हमने पहले टीजर में भी देखा था और यहाँ पे सारे लोग घुटने टेक के eternals को रेस्पेक्ट दे रहे हैं। बट इसके नेक्स्ट वाला शॉट कोई वार या तबाही के बाद का है क्योंकि टेम्पल का हाल कुछ ठीक नहीं दिख रहा। इसके बाद के शॉट्स में बताया गया कि एटर्नल लोगों को प्रोग्रेस करने में हेल्प तो कर रही है बट उनके आपसी मामले में वो लोग इंटरफेयर नहीं कर रहे हैं। यहाँ तक कि वहाँ पे तबाही और वार हो रहा है मगर वो लोग उसमें टांग नहीं अड़ा रहे हैं। और इसके बाद हमें स्प्राइट दिखता है रोते हुए, बट ये सीन शायद वार का टाइम का नहीं है बल्कि ये वोल्केनो इरप्शन का टाइम का है और वोल्केनो इरप्शन का सीन हम आगे देखेंगे। फिर आगे आगे ड्रूइड की एंट्री होती है उसी विलेज में जिसे हमने पहले टीजर में देखा था। मगर इस शॉट के बाद से एटर्नल अर्थ के आपसी मामले में इंटरफेयर करना शुरू करते हैं जहां पे मकारी एक बच्ची की जान बचाती है और आगे eternals कॉस्मिक एनर्जी एमिट करते हुए दिखते हैं। बट इसके आगे जो सीन दिखाया गया उसमें से हमें पता चल गया कि मार्वल के मन में हम इंडियंस के लिए कितना रिस्पेक्ट है। यहाँ हमें सरसी और इकारिस की शादी होते हुए देख सकते हैं इंडियन स्टाइल में। भाई लिटरली साड़ी, कुर्ता, कमीज, बरमाला, पीछे दिए और लोटा भी है। तो फिर नोट कर लो, यूपीएससी में आएगा पहला इंडियन मैरिज कहाँ हुआ था, ठीक है। इसी खुशी में इंडियंस इस इंडियन चैनल को एक इंडियन लाइक देके जा सकते हो। इन्हीं शॉर्ट्स में हमें इकारिस और सरसी की केमिस्ट्री एंशिएंट टाइम से लेके आज तक दिखाई गई।
जिसमें शायद लास्ट वाला वही जगह है जहाँ पे पिछले ट्रेलर में सरसी मौजूद थी। फिर हमें किंग को अपने टेम्पल में नाचता हुआ दिखाया जाता है। इसके बाद के जो सीन्स है वो मैं शॉर्ट में समझा देता हूँ। किंग को और एक माइंडलेस वन की फाइट दिखी। विलेजर्स जिनका माइंड कंट्रोल किया जा रहा है वो किसी पे गन पॉइंट कर रहे हैं, वोल्केनो इरप्शन, स्प्राइट चिल मार रहा है, क्लाउड्स गरज रहे हैं और आगे हमें एक eternals की टीम अप दिखती है। तो बेसिकली ओवरव्यू दिया जाए तो इस मूवी में इस विलेज का एक बहुत बड़ा रोल रहेगा। अगर शॉर्ट में बताया जाए तो eternals पहले अर्थ पे आए, इंसान की मदद किए प्रोग्रेस करने में और खुद शादी फादी करके नॉर्मल ह्यूमन की तरह रहने लगे। फिर उसके बाद यहाँ ये हो सकता है कि ड्रूइड एक विलेज को अपने कब्जे में लेके बैठा हो और उससे सबक सिखाने के लिए दूसरे eternals उसी विलेज में जाते हैं और फिर वहाँ के लोग उन पर गोली चलाते हैं। या फिर ये भी हो सकता है कि उस विलेज पे thanos के माइंडलेस वन अटैक किए हो और सारे eternals विलेजर्स की मदद कर रहे हो। इन दोनों में से जो भी हो, बट शायद आखिर में जब thanos स्नैप करता है तब eternals अपनी डिसीजन चेंज करते हैं, लोगों की हेल्प करने की सोचते हैं। और उसके बाद ये बादल गरजने के सीन में ये पता चल रहा है कि या तो यहाँ पे थॉर आया है इन्फिनिटी वॉर के टाइम या thanos आया है एंड गेम के टाइम, क्योंकि एंड गेम के टाइम thanos अपनी पूरी आर्मी लेके आता है और जब वो आर्मी लेके आता है तब अर्थ पे सुबह रहती है पर वो शाम की तरह दिखता है, चारों ओर अंधेरा रहता है। और इन्फिनिटी वॉर में थॉर वाकांडा में लैंड हुआ था तो वेस्टर्न पार्ट में बादल गरजने के कोई सेंस नहीं बनता। तो ये श्योरली thanos आया है जिसको किसी तरह से भनक लग चुकी है कि यहाँ पे उसके रेस के भी लोग रह रहे हैं और इसीलिए वो अपने माइंडलेस वंस को भेजता है eternals को निपटाने के लिए। जैसे हमने किंको को देखा था फाइट करते हुए एक माइंडलेस वन के साथ, और ये टेम्पल वाला भी सीन शायद उसी टाइम हुआ है। It's just a hunch, not a approved plot. और आखिर में eternals लंच करते हुए दिखे और ये सीन कुछ कुछ एवेंजर्स के लास्ट सीन की तरह दिख रहा है। यहाँ पे हमें इंडियन एक्टर हरीश पटेल भी दिखे जो किंको के साथी का रोल प्ले कर रहे हैं इस मूवी में। और यहाँ इकारिस कुछ ऐसा जोक बोल देता है जिससे इस मूवी के ऊपर बहुत बड़ा रिस्क आ सकता है। कौन से रिस्क? आई बटन में एक वीडियो पॉपअप हो रही होगी, जाके उसको चेक करो। और क्यों क्या पता इस ट्रेलर में अजय को एक बहुत बड़ा रोल प्ले करते हुए दिखाया गया है। एंड आखिर में सैम ही एवेंजर्स को लीड करेगा, no doubt, so don't worry. And thanks for watching. I will be back with a new one. Until then, love all, respect all. This is Eager Watcher. Peace out.